हेलो फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में हम लोगों ने 1885 से 1905 तक के सभी Indian National Congress Sessions को कवर कर लिया था और आज की वीडियो में स्टार्ट करेंगे 1906 से। 1906 कलकत्ता सेशन में दादा भाई नेहरू को प्रेसिडेंट चुना गया। अब क्योंकि 1905 में लॉर्ड कर्जन ने बंगाल को डिवाइड कर दिया था, तो कांग्रेस ने 1906 सेशन में बंगाल पार्टीशन के रिस्पॉन्स में स्वदेशी एंड बॉयकॉट मूवमेंट की शुरुआत की। इस मूवमेंट में लोगों को स्वदेशी चीज़ों को प्रमोट करना था और विदेशी चीज़ों को बॉयकॉट। इसके अलावा इस सेशन में कांग्रेस ने पहली बार सेल्फ गवर्नमेंट की मांग की, स्वराज रेजोल्यूशन पास किया। ये मांग एक्सट्रीमिस्ट लीडर्स के दबाव में की गई थी, मॉडरेट्स तो इसके फेवर में थे ही नहीं बिल्कुल भी। इसके अलावा इसी सेशन में नेशनल एजुकेशन पॉलिसी पर भी रेजोल्यूशन पास किया गया। अब ये वो सेशन था जहां पर मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट्स के बीच के जो डिफरेंसेस थे वो साफ दिख रहे थे। बस ये मान लीजिए कि अगर दादा भाई नेहरू जी इस सेशन के प्रेसिडेंट ना होते तो यहाँ पर लड़ाई झगड़े तय थे। इस चक्कर में दादा भाई नेहरू जी थर्ड टाइम कांग्रेस के प्रेसिडेंट बन गए, अब तक के सबसे ज़्यादा बार। हालांकि इस रिकॉर्ड की बराबरी बाद में जवाहरलाल नेहरू ने भी कर ली थी, वो भी 3 बार प्रेसिडेंट रहे। और ये साल इसलिए भी इम्पोर्टेंट था क्योंकि इस साल मुस्लिम लीग भी फॉर्म हुई थी। इसके बाद कांग्रेस का नेक्स्ट सेशन सूरत में हुआ। एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेट्स के जो बीच की टेंशन थी वो अभी भी बरकरार थी। दोनों चाहते थे कि इस बार कांग्रेस का प्रेसिडेंट उनकी तरफ से होना चाहिए। ये सेशन एक्चुअली नागपुर में होने वाला था, बट मॉडरेट्स को डर था कि नागपुर में एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप के बाल गंगाधर तिलक मॉडरेट्स को ओवर पावर कर देंगे। इस चक्कर में लोकेशन को चेंज करके सूरत कर दिया गया और अल्टीमेटली वोटिंग के आधार पर मॉडरेट्स की ओर से रास बिहारी को इस सेशन का प्रेसिडेंट चुना गया। बट टेंशन कम नहीं हुई थी। लाला लाजपत राय अपनी बात कहना चाहते थे और मॉडरेट्स ने उन्हें बोलने तक नहीं दिया। सेशन के दौरान किसी ने सुरेंद्रनाथ बनर्जी और फिरोज शाह मेहता पर भी जूता फेंक दिया और यहाँ पर लड़ाई झगड़े शुरू हो गए। एक दूसरे के ऊपर टेबल कुर्सी फेंकना शुरू कर दिया और इस तरह सूरत के इस सेशन में कांग्रेस स्प्लिट हो गई। एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेट्स अलग-अलग हो गए, सेशन रोक दिया गया। इसके बाद इस सेशन को कंटिन्यू किया गया 1908 में और ये सेशन मद्रास में हुआ था। क्योंकि ये सेशन पिछले सेशन का कंटिन्यूएशन ही था, इसीलिए इसमें भी रास बिहारी को ही प्रेसिडेंट रखा गया। अब एक्सट्रीमिस्ट जो है वो कांग्रेस के पार्ट नहीं थे। सूरत स्प्लिट के बाद अप्रैल 1908 में ही मद्रास सेशन से पहले कांग्रेस ने एक कन्वेंशन मीटिंग बुलाई थी जहां पर Indian National Congress का नया कॉन्स्टिट्यूशन तैयार किया गया था, जिसमें ये कहा गया कि एक्सट्रीमिस्ट विचारधारा अब यहाँ नहीं चलेगी। वैसे इस साल एक इंपॉर्टेंट इवेंट ये भी हुआ था कि खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी ने मैजिस्ट्रेट किंग्सफोर्ड पर बॉम्ब फेंक दिया था। मॉडरेट्स तो खैर रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ को पसंद करते नहीं थे, बट बाल गंगाधर तिलक ने अपने न्यूज़पेपर केसरी में इस इंसिडेंट को डिफेंड किया था, इसीलिए बाल गंगाधर तिलक पर सेडिशन का चार्ज लगाया गया और मेंडले यानी बर्मा की जेल में उन्हें भेज दिया गया। इसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सेशन था 1910 का इलाहाबाद सेशन। यहाँ पर विलियम वेडरबर्न प्रेसिडेंट थे।
नवंबर 1910 में ही नए वायसरॉय लॉर्ड हार्डिंज इंडिया आ चुके थे। Indian National Congress कब से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909 से उम्मीद लगा के बैठी थी कि अच्छे दिन आएंगे, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909 में कुछ अच्छी चीज़ें हुई भी, जैसे कि पहली बार वायसरॉय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल में एक इंडियन मेंबर को अलाउ किया गया। सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में एडिशनल मेंबर्स की संख्या काफ़ी ज़्यादा बढ़ाई गई, सीधे 16 से 60 कर दी गई। बट यहाँ पर यह कहा गया कि इन 60 एडिशनल मेंबर्स में से 5 मेंबर्स मुस्लिम होंगे, जिन्हें सेपरेट इलेक्टोरेट द्वारा चुना जाएगा। और ये बात मोहम्मद अली जिन्ना को परेशान कर रही थी। उन्हें लग रहा था कि ये ब्रिटिशर्स की चाल है कि वो हिंदू मुस्लिम यूनिटी को ब्रेक करना चाहते हैं। और ये कमाल की बात है क्योंकि आगे चल के यही थे जिन्होंने पार्टीशन की नींव रख दी। इसी साल एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी हुई कि अरबिंदो घोष जो अलीपुर बॉम्ब कॉन्स्पिरेसी केस से छूट कर वापस आए थे, उन्होंने पॉलिटिक्स से संन्यास ले लिया और पौंडीचेरी में जाकर एक योगी बन गए। इसके अगले साल 1911 में Congress Session कैलकाटा में हुआ। प्रेसिडेंट थे बी एन धर। ये वही साल था जिस साल दिल्ली दरबार लगाया गया था, जहां पर किंग जॉर्ज फाइव की ताजपोशी की गई थी एज एम्परर ऑफ इंडिया। इस दिल्ली दरबार के अरेंजमेंट में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने बहुत ही शान शौकत का डिस्प्ले किया था। किंग जॉर्ज फाइव के क्राउन में 6000 से भी ज़्यादा डायमंड्स, एमरल्ड्स और रूबीज जड़े हुए थे। कांग्रेस ने इस सेशन में दिल्ली दरबार में हुए फिजूल खर्चे को कंडेम किया, एक रेजोल्यूशन पास किया और कहा कि ध्यान रहे, ये शान और शौकत आप हमारे पैसों पे कर रहे हो। इस सेशन की एक खास बात ये भी थी कि यहाँ पर पहली बार जनगण मन गाया गया। इसके अगले ही साल 1912 में सेशन पटना के बांकीपुर में हुआ। प्रेसिडेंट थे रघुनाथ नरसिन्हा मुदोलकर। इस सेशन की खास बात ये थी कि ये वो पहला सेशन था जो जवाहरलाल नेहरू ने अटेंड किया था। वैसे इस साल एक बड़ा इवेंट ये भी था कि रास बिहारी बोस ने लॉर्ड हार्डिंज के काफिले पर बॉम्ब फेंक दिया था। लॉर्ड हार्डिंज इस बम धमाके से इंजर्ड तो हुए बट मरे नहीं। इसके बाद 1913 में नवाब सैयद मोहम्मद बहादुर के नेतृत्व में Congress Session कराची में हुआ। यहाँ पर एक रेजोल्यूशन पास किया गया कम्युनल हार्मनी को लेकर। एक्चुअली इसी साल एक बहुत ही दर्दनाक इंसिडेंट हुआ था जिसका नाम था कानपुर मॉस्क इंसिडेंट। कानपुर में हिंदू मुस्लिम दंगे हुए थे और इन दंगों में एक मस्जिद को डिमोलिश कर दिया गया था। एक्चुअली इन दंगों से पहले ब्रिटिश गवर्नमेंट ने एक डिसीजन दिया था कि ये जगह मॉस्क को बिलोंग नहीं करती है। फिर भी मुस्लिम्स वहाँ से नहीं हट रहे थे और दंगे हुए और इन दंगों में इस मस्जिद को डिमोलिश कर दिया गया। बट मुस्लिम पॉपुलेशन इस बात से एग्री नहीं कर रही थी और बहुत सारे लोग इकट्ठा होकर इस मस्जिद को वापस से बनाने में लग गए। तो ब्रिटिश ऑफिसर टेलर ने इन लोगों को हटने को कहा, बट जब लोग नहीं हटे तो ब्रिटिश ऑफिसर टेलर ने ओपन फायर के ऑर्डर दे दिए। 15 मिनट में 600 से ज़्यादा गोलियां चलाई गई निहत्थे लोगों पर। यह बिल्कुल जलियांवाला बाग जैसा इंसिडेंट हो गया था यहाँ पर। लॉर्ड हार्डिंज ने इस इंसिडेंट को एक स्टूपिड ब्लंडर कहा। तो इसी इंसिडेंट को लेकर कांग्रेस ने कम्युनल हार्मोनी के लिए रेजोल्यूशन पास किया और इसी साल जिन्ना ने भी मुस्लिम लीग को ज्वाइन कर लिया। हालांकि अभी भी उन्होंने कांग्रेस नहीं छोड़ी थी। अब वो कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों के मेंबर हो गए।
इसके next year Congress session Madras में हुआ। यहाँ पर प्रेसिडेंट चुने गए भूपेंद्र नाथ बोस। इस सेशन में मद्रास के गवर्नर भी शामिल हुए थे। इसी साल जून में फर्स्ट वर्ल्ड वार भी शुरू हो गया था, तो कांग्रेस ने ब्रिटिश गवर्नमेंट को सपोर्ट करने का फैसला किया। उम्मीद थी कि वॉर ख़त्म होने के बाद इंडियंस को एक सेल्फ गवर्निंग नेशन बना दिया जाएगा। इस साल जून 1914 में बाल गंगाधर तिलक को भी मैंडले जेल से रिलीज़ कर दिया गया। ध्यान दीजिए कि लोकमान्य तिलक एक एक्सट्रीमिस्ट थे और एक्सट्रीमिस्ट के लिए अब कांग्रेस में कोई जगह नहीं थी। बट अगले ही साल यानी 1915 में तिलक की कोशिशों की वजह से कांग्रेस में एक्सट्रीमिस्ट को वापस लेने के बारे में सोचा जाने लगा और कांग्रेस के कॉन्स्टिट्यूशन में चेंजेस किए गए ताकि एक्सट्रीमिस्ट को वापस से ऐड किया जा सके। 1915 में कांग्रेस का सेशन बॉम्बे में हुआ था और प्रेसिडेंट थे Satyendra Prasanna Sinha. Government of India act 1909 में जब वाइसरॉय काउंसिल में पहली बार एक इंडियन को अलाउ किया गया था, वो यही थे। इन्हें वाइसरॉय काउंसिल में लॉ मेंबर बनाया गया था। इसी साल गांधी जी साउथ अफ्रीका से लौट आए थे। नेक्स्ट ईयर यानी 1916 के अप्रैल के महीने में नई वाइसरॉय लॉर्ड कैम्सफोर्ड इंडिया आ गए। उसी महीने में लोकमान्य तिलक ने होम रूल मूवमेंट की शुरुआत कर दी थी और साल के अंत में जब कांग्रेस का 1916 सेशन लखनऊ में हुआ तो वो ऐतिहासिक सेशन था। इस सेशन में मॉडरेट्स ने वापस से एक्सट्रीमिस्ट को गले लगा लिया और एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेट्स वापस से यूनाइट हो गए। इसके अलावा ये सेशन एक जॉइंट सेशन था कांग्रेस और मुस्लिम लीग का, और इस सेशन में कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच एक पैक्ट हुआ जिसे लखनऊ पैक्ट कहा जाता है। इसके अगले साल जून 1917 में होम रूल लीग के चलते एनी बेसेंट को सेडिशन के चार्जेस में जेल में डाल दिया गया। बट अगस्त 1917 में मोंटेगू डिक्लेरेशन आ गया, जिसमें खुद secretary of state Edwin Montagu ने ये डिक्लेयर कर दिया कि वो इंडिया में एक रेस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट बनाने की दिशा में काम करेंगे। तो इसके बाद एनी बेसेंट की डिमांड सेडिशन की कैटेगरी में ऑब्वियसली नहीं आती थी और इन्हें सितंबर में छोड़ दिया गया और इस साल कांग्रेस के कैलकाटा सेशन में इन्हें ही प्रेसिडेंट चुना गया। इस तरह ये Indian National Congress की पहली महिला प्रेसिडेंट बनी, फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट, और इन्होंने यहाँ पर अपना होम रूल लीग का झंडा भी फहरा दिया। वैसे इसी साल गांधी जी ने भी चंपारण सत्याग्रह किया था। तो इस वीडियो में हमने 1906 से 1917 तक के सभी Congress Sessions को कवर कर लिया है। इंडिया की हिस्ट्री और INDIAN POLITY को डिटेल में कवर करें Bookstawa की प्लेलिस्ट के साथ। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you so much for watching and supporting Bookstawa.